नमस्कार दोस्तों, फाइनली जियो ने अपने Jio True 5G mobile tower को री अपग्रेड करना शुरू कर दिया है, क्योंकि पहले जो हमें ऊपर वाले मतलब पहले वाले टावर में जो ऊपर वाला पोर्शन था ये हमें नए देखने के लिए मिलते थे बूस्टर, जिसकी वजह से आप Jio True5G network का एंजॉयमेंट ले पाते हैं। बट अब जियो ने दोबारा से नए इक्विपमेंट लगाना शुरू कर दिए हैं जो कि आपको ये देखने के लिए मिलते हैं। और यहाँ पे बात करी जाए तो अब आपको किस तरीके से बेस्ट 5G network मिल सके मोबाइल में, और स्पेशली हम सिर्फ मोबाइल नेटवर्क के लिए नहीं कहेंगे ये अपग्रेड किए जा रहे हैं, हम कहेंगे कि ये Jio AirFiber के लिए भी किए जा रहे हैं, जिससे कि आपको हाई स्पीड कनेक्टिविटी मिल सके, that means one Gbps, क्योंकि यहाँ पे जो क्लेम किया जाता है Jio AirFiber ब्रॉडबैंड के लिए वो वन Gbps का किया जाता है। जो पहले आपको डिफरेंस देखने के लिए मिलता था वो मेनली ऊपर तीन जो बूस्टर थे वही देखने के लिए मिलता था। अब जो रिसेंटली अपग्रेड किया गया है वो अब आपको तीन नए इक्विपमेंट देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे बहुत बड़ा डिफरेंस है। आप ये देखेंगे जो पहले वाले इक्विपमेंट थे वो लार्ज थे और लगते थे कैपेबल कि मल्टीपल इंटरफेरेंस भी क्लियर कर सकते हैं और ओपनली आपको एक अच्छी कनेक्टिविटी देखने के लिए मिलेगी, मतलब आपको एक high speed connectivity Jio True 5G network पे देखने के लिए मिलेगी। बट जो नए इक्विपमेंट है कंपैरिजन, क्योंकि दोनों ही फोटो सेम डिस्टेंस से लिए गए हैं तो आपको ज़्यादा लार्ज दिखाई नहीं देते, छोटे से देखने के लिए मिलते हैं। और क्या मेनली डिफरेंस अब आपको Jio True5G network पे देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि हम Jio AirFiber की बात करें या आप नॉर्मली अपने मोबाइल में 5G network use कर रहे हैं तो दोनों के लिए ही Jio True5G network की रिक्वायरमेंट होती है। और ऑलरेडी जियो इस मतलब पुराने वाले टावर पे भी 3500 मेगाहर्ट्ज 700 मेगाहर्ट्ज फ्रिक्वेंसी प्रोवाइड करवा रहा था, जिससे कि एटलीस्ट आपको हाई स्पीड कनेक्टिविटी मिल सके। वन Gbps तक की आपको नॉर्मली डाउनलोडिंग स्पीड मिल जाती थी। लेकिन जैसे जैसे अब बटन बढ़ता चला जा रहा है, लोग बढ़ते चले जा रहे हैं, तो स्पीड जो है हाफ हो चुकी है। अब वन Gbps टच करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो हम कहें कि स्पेशली ज़्यादा लार्ज नए इक्विपमेंट देखने के लिए नहीं मिलते और ये छोटे साइज़ में है, तो हम कह सकते हैं कि एज़ पर my investigation की 26 गीगाहर्ट्ज़ के ये नए इक्विपमेंट देखने के लिए मिलते हैं। और ये टावर जो है वो अभी रिसेंटली, मतलब आज वीडियो बना रहा हूँ तो कल ही इसे अपग्रेड किया गया है। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा जो डायरेक्टली देखने के लिए मिलता है कि हाँ कि Jio AirFiber ब्रॉडबैंड के लिए मेनली फोकस किया गया है, क्योंकि इसके साइज़ को देख के, क्योंकि साइज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और डिपेंड करता है कनेक्टिविटी को लेके। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। रेगुलर अपडेट के लिए एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा, जैसे कि आप अमेजोन फ्लिपकार्ट से शॉपिंग करते हैं वो अपना प्लेटफॉर्म चार्ज हर प्रोडक्ट पे बहुत ज़्यादा लेता है, बट इंडिया मार्ट आपको एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कराता है मैक्सिमम सारे प्रोडक्ट पे, जहाँ आपको बहुत ज़्यादा चीपेस्ट प्राइस में, क्योंकि इससे सस्ता कहीं और नहीं मिलता। ये बीच का ब्रोकरेज बिल्कुल ख़त्म करवा देता है, क्योंकि डायरेक्टली मैन्युफैक्चर डीलर से डील करवाता है, तो वहाँ पे आपको बीच का ब्रोकरेज बच जाता है और प्रोडक्ट सीधे आपके घर पे पहुँचता है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा सस्ता पड़ता है। इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखें, जाइए और अपने लिए एक बेस्ट डील क्रैक कीजिए। वापस आते हैं टॉपिक पे, क्योंकि यहाँ पे जो मेन डिफरेंस है वो है साइज़ को लेके, और साइज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि तब आप Jio AirFiber अपने घर में लगवाते हैं तो लगवाइएगा मत, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, बहुत ज़्यादा डिले चल रहा है कनेक्शन में। हम हाई प्रायोरिटी कस्टमर की बात करते हैं, लेकिन मैं एक नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा जिसमें कि और ज़्यादा डिटेल में बात करेंगे। लेकिन यहाँ पे बात करी जाए तो जो छोटे डिवाइस हैं वो स्पेशलाइज ही आउटडोर यूनिट के लिए बिल्कुल परफेक्ट है कि आपके घर पे Jio AirFiber लगवाने का सोच रहे हैं या लगवाते हैं तो आउटडोर यूनिट लगती है लाइक दिस, और ये यूनिट डायरेक्टली इन डिवाइसों के लिए कैपेबल है जो कि 26 गीगाहर्ट्ज़ की जो फ्रिक्वेंसी है जो अभी तक जियो यूज़ नहीं कर रहा है मैक्सिमम डिवाइस पे, वो स्पेशलाइज Jio AirFiber के लिए हो जाएगी। अभी जो आपको कनेक्टिविटी दी जा रही है वो 3500 या 700 मेगाहर्ट्ज़ पे दी जा रही होगी, इसलिए अब जो नई इक्विपमेंट है वो 26 गीगाहर्ट्ज़ की, क्योंकि साइज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इतना छोटा साइज़ ओवी टावर पर लगने के बाद आपके घर में हाई फ्रिक्वेंसी प्रोवाइड करवा दे पॉसिबल नहीं है, एक लार्ज डिवाइस होना चाहिए था। तो इतने छोटे डिवाइस यही है कि इसी वजह से ये Jio AirFiber के लिए कह सकते हैं, जिससे कि आपकी 5G कनेक्टिविटी इंप्रूव होगी, क्योंकि ये एक बाहर आउटडोर यूनिट में एक फोकस कनेक्टिविटी के साथ लगता है, तो ये डिवाइस इतने कैपेबल है कि एक फोकस लेंथ पे और एक मतलब पॉइंट टू पॉइंट कनेक्टिविटी देने के लिए बिल्कुल बेस्ट है। साथ में बात करी जाए तो क्या ये डिवाइस इस टाइम करेंटली वर्किंग में, वैसे दूर से देखने में तो नहीं लगता कि वर्किंग में है, लेकिन तब हमने इसे अल्ट्रा जूम किया <laughs> तो मालूम चला कि हाँ ये डिवाइस एक्चुअली ऑन था। तब मैंने फ़ोटो क्लिक करा और उसमें तीन ग्रीन लाइट है हमें जलती हुई दिखाई दी, लेकिन दिन का टाइम है तो बहुत ही कम जलती हुई दिखाई देती, लेकिन रात के टाइम रियली ये बहुत ज़्यादा अलग दिखाई देती है टावर पे जलती भी। और सबसे बड़ी बात यह है क्योंकि अभी इंस्टॉल हुआ है तो अभी एक दो दिन या एक हफ्ते के बाद एक प्रॉपर टेस्ट लेके आएंगे जिसमें कि हम मोबाइल कनेक्टिविटी चेक करेंगे कि हाई स्पीड कनेक्टिविटी अब क्या जो स्पीड इंप्रूव हुई है या नहीं हुई है। दूसरा हम Jio AirFiber पे भी चेक करेंगे क्या अब हमें 30 Mbps से ऊपर की स्पीड मिलेगी, जिस तरीके की रिस्ट्रिक्शन है Jio AirFiber पे मतलब स्पीड को लेके। आप फाइबर का कनेक्शन लगवाते हैं, जैसे कि एयरटेल की बात करूं तो वहाँ पे मुझे 50-60 Mbps तक की स्पीड मिल जाती थी, 40 कनेक्ट मतलब 40 Mbps के कनेक्शन। मतलब Jio AirFiber में ये मेनली प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है कि आपको फिक्स है 30 Mbps, इससे नीचे ही रहेगी, ऊपर नहीं जाती है। दूसरा ये भी चेक कर लेंगे कि मैं आपको दिखा दूंगा कि रात में किस तरीके से ये अलग ही दिखाई देती है Jio True5G नेटवर्क पे, क्योंकि इसकी जो नेक्स्ट वीडियो की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, उसमें मेनली हमारे टेस्ट रहेंगे और मालूम चलेगा ये डिवाइस किस लिए इंस्टॉल किया गया और किस तरीके से आपको मेनली कनेक्टिविटी इंप्रूव देखने के लिए मिलती है, क्योंकि इसके लिए कोई इंडिविजुअल डिवाइस देखने के लिए मिलता है। जैसे कि आप ऊपर मेनली एंटेना देखने के लिए मिलते हैं, बूस्टर देखने के लिए मिलते हैं, ये नीचे वाले 4G के बूस्टर देखने के लिए मिलते हैं, और ये जो नई यूनिट लगाई है सेकंड वाले टावर में, इसके लिए कोई इंडिविजुअल डिवाइस लगता हुआ दिखाई नहीं दिया क्योंकि सेम ही दिखाई देते हैं। तो इसलिए यहाँ पे ये कह सकते हैं कि जो 5G वाली यूनिट है उसी में बूस्टर लगाए गए हैं 26 गीगाहर्ट्ज़ के, जिससे कि आपको अब high speed and stable connectivity मिल सके। थोड़े से टेस्ट के बाद और ज़्यादा क्लियर होगा, डिटेल मिलेगी। जैसे ही हम और ज़्यादा डिटेल लाएं आपको तुरंत मिल जाए, उसके लिए बस एक छोटा सा काम जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।